बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers and welcome to my YouTube channel Habiba Ka kitchen. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ घर में सबसे आसान रेसिपी cup cake बनाने की। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, कोई भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा। अब जल्दी से रेसिपी की तरफ चलते हैं और बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे चार अंडे। अंडे आपने किसी भी बाउल में तोड़ लेने हैं, जर्दी समेत ही आपने लेने हैं अंडे। उसके बाद अच्छे से विस्क कर लेंगे। आप चाहे तो बीटर भी यूज़ कर सकते हैं। आप पाँच मिनट के लिए बीट करेंगे, बिल्कुल ऐसे ही आपको टेक्सचर मिल जाएगा फोमी सा अंडों का। उसके बाद इसके अंदर ऐड करेंगे पाउडर शुगर। शुगर को ब्लेंड कर लीजिए ब्लेंडर में, आपको पाउडर शुगर रेडी मिल जाएगी। आप शुगर ऐड कीजिए। यहाँ पे जितनी शुगर मैं ऐड कर रही हूँ, शुगर एक साथ इकट्ठी नहीं ऐड करनी, थोड़ी थोड़ी करके शुगर ऐड कीजिए और मिक्स करते रहिए। अगर आप बीटर यूज़ करेंगे तो आपके लिए थोड़ा सा इजी हो जाएगा मिक्सिंग वगैरह, आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। पर आप हाथों की मदद से भी कर सकते हैं उन लोग के लिए जिनके पास बीटर अवेलेबल नहीं होता। तो अब यहाँ पे शुगर ऐड करने के बाद ऐड करेंगे oil. Half cup oil add कर दिया। ऑयल भी ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए बैटर को। ऑयल नीचे बैटर में बैठा हुआ नहीं होना चाहिए, बल्कि पूरे बैटर में ऑयल अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। उसके बाद ऐड करेंगे फूड कलर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, बट आप जब बाहर से बेकरी से कोई भी टी केक वगैरह लेके आते हैं तो उसके अंदर नॉर्मल फूड कलर येलो थोड़ा सा ऐड होता है, बट बहुत ज़्यादा फूड कलर ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हमने आगे बहुत सारे कलरिंग भी यूज़ करने हैं फूड कलर ही, तो मैं आपको बताऊंगी, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा ऐड नहीं कीजिएगा। तो अब यहाँ पे बैटर तो हो चुका था बिल्कुल रेडी, उसको साइड पे रख दीजिए। तो जो हम मैदा यूज़ करेंगे उसको पहले छान लेते हैं। मैदा यहाँ पे दो कप ले रही हूँ मैं। तो मैदे को अच्छे से छान के यूज़ करेंगे। मैदे के अंदर ऐड होंगी दो मज़ीद चीज़ें, उनकी क्वांटिटी का बहुत ख्याल रखिएगा, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा। अगर आपके पास दोनों में से कोई भी एक चीज़ अवेलेबल नहीं होती तो आप बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा को स्किप कर दीजिए, उसकी जगह इनो भी ऐड कर सकते हैं। फिर आपको बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ पे आप अच्छे से एक बार मैदे को छानने के बाद मिक्स भी कर लेंगे ताकि बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा अच्छे से मैदे के अंदर मिक्स हो जाए और एक जगह उसकी कोई भी लम्स वगैरह नहीं रहना चाहिए। तो अब यहाँ पे जो बैटर हमने बना के रखा था, बैटर के अंदर ऐड कर लेंगे वनीला एसेंस। ये नॉर्मली जो भी आप केक बनाते हैं उस हर बैटर में ऐड होता है ताकि बाद में अंडों की स्मेल नहीं आए। तो यहाँ पे बैटर तकरीबन रेडी है, मैदा भी हमने छान लिया है। तो अब जो मैदा है उसको वन वन टेबल स्पून करके ऐड करेंगे बैटर में, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक ही डायरेक्शन में मिक्स करेंगे और स्पीड स्लो रखिएगा, बहुत ही नरम हाथों से आपने आहिस्ता आहिस्ता मिक्सिंग करनी है। तो अगर आप मेरे पुराने व्यूअर्स हैं तो आपको पता होगा कि मिक्सिंग की टेक्निक यही रहती है। जब भी आप कोई भी केक बनाएंगे, नॉर्मल टी केक बना रहे हैं या वनीला स्पंज केक बना रहे हैं, तो मिक्सिंग की टेक्निक वगैरह, एडिंग, ये सब सेम ही रहती है। हर केक में एक रेसिपी है जिसका आपने ख्याल रखना है। इसको अगर आपने मास्टर कर लिया तो आप कोई भी केक आसानी से बना सकते हैं। अपने घर में बर्थडे केक इवन के बना सकते हैं, आपको बाहर से लाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ने वाली। तो यहाँ पे आप देखेंगे थोड़ा सा टाइम आपको लग जाएगा, बट आपकी मेहनत रंग लाएगी। आपको बहुत खुशी होगी जब आप रिज़ल्ट देखेंगे अपनी मेहनत का कि आपने मेहनत तो की पर आपको बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिला, आपकी बहुत तारीफ़ भी होगी घर से, जो भी खाएगा बच्चे बड़े सब शौक़ से खाएंगे। और हर चीज़ में क्वांटिटी का ख्याल ज़रूर रखिएगा। तो अब यहाँ पे जब आप सारा मैदा ऐड कर लें, मैदा फ़िलहाल आप एक एक टेबल स्पून करके ही ऐड कीजिए, थोड़ा सा आपको टाइम लग जाएगा। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आपने बैटर में मज़ीद क्या चीज़ ऐड करनी है। अगर बैटर पतला हो जाए मैदा सब कुछ ऐड करने के बाद, तो आपको मज़ीद एक से दो टेबल स्पून मैदा ही ऐड करने। और बैटर अगर बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी में आपको मिल जाए, वो मैं आपको बताऊंगी कि कैसे होनी है, आपको कैसे पता चलेगा। उसके बाद आपने मज़ीद एक चीज़ ऐड करनी है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना बैटर को, परफेक्ट बैटर ही चाहिए हमें। तो यहाँ पे मैदा हमने सारा मिक्स कर लिया, आप देख सकते हैं बिल्कुल रिबन फॉर्म में है बैटर, ये बिल्कुल परफेक्ट है। इसके अंदर मज़ीद हम ऐड करेंगे दो टेबलस्पून दूध। रूम टेम्परेचर पे ही होना चाहिए मिल्क जो आप यूज़ करें, जो भी चीज़ आप इवन यूज़ करें, अंडे भी, वो सब रूम टेम्परेचर पे ही होने चाहिए, कुछ भी फ्रिज से निकाल के आपने डायरेक्ट यूज़ नहीं करना। तो यहाँ पे अब वन टेबलस्पून अभी ऐड कर दिया हमने मिल्क, बिल्कुल नरम हाथों से मिक्स कर लेंगे। बैटर बिल्कुल परफेक्ट था, बट थोड़ा सा ज़्यादा जो थिक था उसको नॉर्मल करने के लिए मैं यहाँ पे दो टेबलस्पून दूध ऐड कर रही हूँ। आप कोई भी मिल्क यूज़ कर सकते हैं, मिल्क पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा ऐड नहीं होना, सिर्फ दो टेबलस्पून ही ऐड करेंगे। तो यहाँ पे दूसरा टेबलस्पून भी मैंने ऐड कर दिया, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बैटर यहाँ पे हो चुका है cupcake का बिल्कुल रेडी। तो अब इस बैटर से हम बनाएंगे चार किस्म के डिफरेंट cupcake और डेकोरेशन वगैरह जो भी गार्निश करना है आपने उसके ऊपर वो आप पे मैं छोड़ती हूँ, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ पे बैटर को सबसे पहले आप कोई भी प्लेट्स ले लीजिए जिसके अंदर आप अलग-अलग बैटर को करेंगे cupcake बनाने के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं दो हिस्सों में डिवाइड कर रही हूँ बैटर को, जो मैं दो डिफरेंट कलर यूज़ करूँगी। आपके घर में कोई भी कलर इजीली पड़ा हुआ है जो भी आप यूज़ करते हैं, आप वो कलर ऐड कर सकते हैं, जो भी आपके पास इजीली अवेलेबल हो आप वो कलर यूज़ कर लीजिए। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ जो दो कलर मेरे पास अवेलेबल थे नॉर्मली वो यूज़ कर लेते हैं सबसे पहले। उसके बाद जो हम कोको पाउडर ऐड करके चॉकलेट फ्लेवर में बनाएंगे वो तो नॉर्मली सबको पता ही है। तो सबसे पहले ये दो कलर हमने अच्छे से मिक्स कर लिए और मैंने जो मोल्ड्स थे cupcake बनाने के उनको ऑलरेडी ग्रीस करके बटर पेपर लगा के रखा हुआ था। तो अब यहाँ पे एक बार और अंदर से अच्छे से ब्रश की मदद से ग्रीस कर लीजिए ताकि बाद में आपको cupcake निकालने में आसानी रहे।
तो जो बैटर हमने रेडी किया था वो आप तीन तीन यहाँ पे बोल्स में ऐड कर लीजिए, हिस्से में डिवाइड कर लीजिए जिस हिसाब से भी आपने बनाना है। और बहुत ज़्यादा फुल नहीं कीजिएगा, थोड़ी सी स्पेस रखिएगा ताकि बाद में बनने टाइम ख़राब ना हो। तो अब यहाँ पे दोबारा से एक हिस्से में मैंने डिवाइड कर दिया थोड़े से बैटर को, उसके अंदर कोको पाउडर ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे तकरीबन हमारे तीन किस्म के cup cake का बैटर तो हो चुका है बिल्कुल रेडी, उनको हमने मोल्स में भी ऐड करके सेट कर लिया। अब जो हमने चॉकलेट फ्लेवर का बनाया उसको भी ऐड कर लेते हैं। मैं यहाँ पे तीन तीन बना रही हूँ cup cake, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको रेसिपी बहुत पसंद आएगी और बहुत इजी भी है। और जब आप बैटर को डिवाइड करते हैं उस टाइम आप इसके अंदर फूड का जो फ्लेवर होता है वो भी ऐड कर सकते हैं अपने हिसाब से। ऑरेंज फ्लेवर ऐड कर लीजिए, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर ऐड कर लीजिए, कलर के हिसाब से फ्लेवरिंग भी ऐड कर सकते हैं आप। तो अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा येलो कलर ऐड कर दिया था बाकी के बैटर में, वो भी हम मोल्स में ऐड कर देते हैं। cup cake का कोई भी आपके पास सांचा अवेलेबल है आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे तकरीबन हमारे सारे कलर के जितने cup cake हमने बनाने थे वो बना लिए। अब मैं बना रही हूँ इसको देचके में ही, ओवन यूज़ नहीं कर रही क्योंकि जिनके पास ओवन नहीं होता मैं उनके लिए यहाँ पे नॉर्मली बहुत ही सिंपल सा आपको बता रही हूँ मेथड। कोई भी देचका लीजिए, उसको प्री हीट कर लीजिए हाई फ्लेम पे 10 से 15 मिनट के लिए। उसके बाद सारे cup cake अंदर हमने रख दिए देचके में, अच्छे से कवर कर लीजिए। मैं फॉइल पेपर भी यूज़ कर रही हूँ ताकि अच्छे से हीट अंदर रहे और cup cake अच्छे से बन जाए। 40 मिनट आपने बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है इसको। फिर आप 40 मिनट के बाद चेक कर लीजिए, बिल्कुल परफेक्टली cup cake ready हो जाएंगे। टूथपिक की मदद से चेक कर लीजिए, क्लीन बाहर आए तो परफेक्टली बेक हो चुके हैं cup cake. अब थोड़ी देर इनको रूम टेम्परेचर पे रहने दीजिए। उसके बाद इसको अपने हिसाब से आप डेकोरेट कर सकते हैं, जो भी चीज़ आपके पास घर में अवेलेबल है उसका यूज़ करते हुए। उम्मीद है आपको रेसिपी बहुत पसंद आएगी, अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।